एक तरफ akhilesh yadav के कन्नौज से उम्मीदवार होने पर जरूर उत्साहित नजर आ रही है, लेकिन एक प्रॉब्लम जो समाजवादी पार्टी के साथ चल रही है, जो समस्या समाजवादी पार्टी के साथ चल रही है, वो है बार बार अपने कैंडिडेट्स को बदलना। अब ऐसा क्यों हो रहा है, इस पर यूपी समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष नरेश उत्तम ने सफाई दी है। नरेश उत्तम ने कहा कि उम्मीदवारों को लेकर समाजवादी पार्टी में नहीं बल्कि बीजेपी में कंफ्यूजन है। उन्होंने कहा कि कन्नौज की जनता अखिलेश को चुनाव लड़ाने की मांग कर रही थी, इसीलिए तेज प्रताप यादव की जगह अखिलेश को लड़ाने का फैसला किया गया। नरेश उत्तम ने कहा कि अखिलेश के चुनाव लड़ने से किसानों और नौजवानों में अच्छा मैसेज गया है, उनके इस फैसले से लोगों में खुशी है।
में जिस तरह से सीट में बदली गए, उम्मीदवार बदला गया, पहले तेज प्रताप यादव अब akhilesh yadav, इसकी क्या वजह?
देखिए, पूरे देश में एक मांग चल रही थी कि akhilesh yadav जी लोकसभा का चुनाव लड़ें। ये डॉक्टर राम मनोहर लोहिया की धरती है, ये माननीय मुलायम सिंह यादव जी की धरती है। इससे akhilesh yadav जी एमपी हुए, इससे डिम्पल जी एमपी हुई है, इससे और भी तमाम लोग एमपी हुए, छोटे सिंह से लेकर प्रदीप यादव तक। तो सबकी मांग थी कि akhilesh yadav जी लोकसभा का चुनाव लड़ें। इस चुनाव से पूरे देश में एक अच्छा मैसेज गया है कि akhilesh yadav जी भारत सरकार को बनाने में सहयोग करेंगे या बनेंगे। तो इससे किसानों में, नौजवानों में बेहद खुशी हुई है कि akhilesh yadav जी ने सही समय पर सही फैसला ले लिया।
जी, लेकिन ये एक सवाल उठ रहा है ना कि अगर akhilesh yadav को एक मैसेज देना था यहाँ से चुनाव लड़के लोकसभा चुनाव में, तो पहले क्यों नहीं वो उम्मीदवार बन गए, पहले क्यों तेज प्रताप यादव को उम्मीदवार?
अच्छा, नेता पहले क्यों करेगा? नेता तो पूरे प्रदेश की, देश की सारी सीटों को बांट करके चुनाव लड़ेगा। और जो फैसला पार्टी ने किया और मांग पर किया, यहाँ की जनता की मांग, पूरे प्रदेश की मांग, पूरे देश की मांग थी कि akhilesh yadav जी चुनाव लड़ें, तो इस बात का उन्होंने फैसला लिया। यही स्वागत योग्य कदम akhilesh yadav जी का है। पूरा प्रदेश नहीं, देश चाह रहा था। अब देखिए, अखिलेश जी यहाँ से चुनाव लड़ेंगे, पूरे मध्य प्रदेश में जा रहा है मैसेज कि akhilesh yadav जी लोकसभा चुनाव लड़ रहे हैं। बगल में राजस्थान है, बगल में हरियाणा, पंजाब, दिल्ली, उत्तराखंड, बिहार, कि akhilesh yadav पार्लियामेंट का चुनाव लड़ रहे हैं। इसका मैसेज इतना बढ़िया मैसेज गया है और लोग चाहते हैं कि akhilesh yadav जी जैसे नेता देश के पैमाने पर जाएं और देश में सरकार बनाएं, किसानों का मदद करें, नौजवानों की मदद करें, गरीबों की मदद करें, महिलाओं का सम्मान करावें। ये चाहती है हमारे देश की जनता।
लेकिन ये कहा जा रहा है कि बहुत कंफ्यूजन है समाजवादी पार्टी।